कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि आज की पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, सारी बातें आपको बताऊंगा। आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे और जप करने से आपको क्या फायदा मिलेगा ये भी बताएंगे। बारह राशियों के बारे में विस्तार से बताएंगे कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, किसका भाग्योदय होगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, कौन पुलिस सेवा में जाएगा, कौन चिकित्सक बनेगा, कौन इंजीनियर बनेगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, किसको राजनीति में जाना है, कौन खेती के क्षेत्र से धन अर्जित करेगा, कौन विदेश जाएगा, किसको आयात निर्यात से धन लाभ होगा, किस अंक के प्रयोग करने से भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है और किस वजह से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, ये सारी बातें आपको बताऊंगा। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा और दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 14 october 2023, दिन है शनिवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे छः बज के बीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को पाँच बज के तैंतीस मिनट पर, चंद्रास्त होगा शाम को पाँच बज के बयालीस मिनट पर। आज चंद्रमा रहेगा कन्या राशि में, कृष्ण पक्ष है, अमावस्या तिथि है और हस्त नक्षत्र है, ऐन्द्र योग है। और आज का जो शुभ मुहूर्त है ग्यारह तैंतालीस से लेके दोपहर बारह बज के तीस मिनट तक है। राहु काल है सवेरे नौ बज के तेरह मिनट से लेके दस बज के चालीस मिनट तक रहेगा। पूर्व दिशा का दिशाशूल है। आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आज दिशाशूल में यात्रा नहीं करना। अगर यात्रा करनी है तो एक दिन पूर्व प्रस्थान निकाल करके करिए। शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य फलीभूत होता है। राहु काल में आप कोई भी कार्य न करें। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम संग शनैश्चराय नमः। यह जो महामंत्र है यह सूर्यपुत्र शनि का है। शनि को न्याय का देवता कहते हैं और शनि का नाम आते लोगों के मन में तमाम तरह के मन में भय हो जाता है, लेकिन आपको भयभीत होने की जरूरत नहीं है। यदि आपकी कुंडली में शनि ग्रह खराब है तो अगर आप इस मंत्र का जप करते हैं तो शनि ग्रह आपके लिए अनुकूल फल देगा।
और आप क्या करिए कि रुद्राक्ष की माला से इस मंत्र का जप करिए, नियमित एक माला, आप देखेंगे कि शनि ग्रह की कृपा से आपके सारे कार्य संपन्न होंगे। और कोई भी नए कार्य की जब आप शुरुआत करते हैं तो भगवान श्री गणेश की आराधना करके करते हैं तो आपका कार्य बहुत अच्छे से संपन्न होता है। यदि आपकी कुंडली में बुध ग्रह की महादशा चल रही है और बुध ग्रह के वजह से आपको दिक्कत हो रही है तो आप इस महामंत्र का जप करिए, बुध ग्रह आपके अनुकूल फल देगा। अगर छठे आठवें बारहवें की वजह से आपको परेशानियां हो रही हैं, कर्जे बढ़ रहे हैं और आपको हेल्थ को लेकर के दिक्कत हो रही है, ऐसे परिस्थिति में इस महामंत्र का जप करें, आपके लिए ये बहुत ही लाभप्रद सिद्ध होगा। अब आइए हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। जो मेष राशि वाले जातक हैं, आज का दिन उनके लिए बहुत अच्छा चल रहा है, उत्तम समय चल रहा है। धन धान्य से लाभ मिलेगा, आर्थिक क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। साहित्यिक क्षेत्र से आज आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। यदि आप लेखक हैं तो धन अर्जित करेंगे, रचनात्मक कार्यों में धन लाभ मिलेगा। पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने का योग बन रहा है। घर बनवा सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं, इसका प्रबल योग बन रहा है। संततियों से लाभ मिलेगा, संततियों की टेरिटरी में दखल अंदाजी न करें। कोई भी नया कार्य करते हैं तो माता पिता की राय लेके ही करें और अपने अतीन्द्रिय ज्ञान की बात माने। जबरदस्ती आत्मा को लेकर के, जैसे अगर मन की आत्मा कहता कि मुझे नहीं करना, इनर सेंस अलाउ नहीं करता, तो उस कार्य को न करिए। सावधानी क्या बरतनी है, कटु भाषा का प्रयोग करने से बचें। उपाय क्या करना है, भगवान सूर्य को अर्घ देना आपके लिए अति लाभप्रद रहेगा। जलाभिषेक भगवान सूर्य देव को करें और उनको एक लाल पुष्प अर्पित करिए। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज आपको अपने मन की भावनाओं को काबू में रखने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर मन की भावनाओं को काबू में नहीं रखेंगे तो नुकसान हो सकता है। और आप जितना बड़ा प्लान करेंगे उससे बड़ी आज आपको सफलता मिल सकती है। सफलता आपकी राह देख रही है, तो खूब मेहनत करिए, टास्क टारगेट ओरिएंटेड होकर कार्य करिए, सफलता प्राप्त होने का प्रबल योग बन रहा है। मान सम्मान मिलेगा, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगा, आपकी पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, आप परिवार को आगे बढ़ाने में आपकी भूमिका बड़ी महत्वपूर्ण होगी। आप परिवार के लिए आज कुलदीपक सिद्ध होंगे। धन धान के क्षेत्र में जो भी एफर्ट करेंगे उसमें बड़े पैमाने पर आज आपको अपार सफलता मिलती हुई दिख रही है। मन खुश रहेगा। आज आपके अज्ञात शत्रुओं की संख्या में वृद्धि हो सकती है, गुप्त शत्रुओं की संख्या में वृद्धि हो सकती है। केयरफुल रहने की जरूरत है, रोग और शत्रु को हल्के में लेने की जरूरत नहीं है। सावधानी क्या बरतनी है, अपनी योजनाएं गुप्त रखें। उपाय क्या कर रहा है, संकट मोचन हनुमान जी को ग्यारह गुलाब का पुष्प अर्पित करिए। हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट, इस मंत्र का जप करिए। शुभ अंक है पांच, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण।
अब आइए हम बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं उनके लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। जो मिथुन राशि वाले लोग हैं, आज आपको अपनी योजनाओं को कैसे क्रियान्वित करें उस पर लगने की ज़रूरत है। योजनाओं को संपन्न करने का समय आ गया है। आपके लिए चारों तरफ से धन लाभ के अवसर मिलेंगे। जो भी आपकी मन में भावना है उसको पूरी ऊर्जा के साथ लग जाइए, करने की ज़रूरत है। आज आपको बड़े पैमाने पर सफलता मिलने का योग बन रहा है। अप्रत्याशित रूप से आज आपको सफलता मिल सकती है, उसका योग बन रहा है। माली हालत अच्छी होगी, दूर देश की यात्रा होगी और कई महत्वपूर्ण कार्य जो बहुत दिन से रुका हुआ है वो संपन्न होगा। साहित्यिक जगत से, लेखन कार्य से, फिल्मी दुनिया से आज आपको धन मिलेगा और सबके लिए बड़ा अच्छा समय चल रहा है और समय का सदुपयोग करने की ज़रूरत है। मन की भावनाओं पर नियंत्रण रखिए, पॉजिटिव सोचिए। जितनी सकारात्मक सोच होगी उतनी प्रगति पॉसिबल है। सावधानी क्या बरतनी है? आय से अधिक व्यय करने से बचें। उपाय क्या करना है? गाय को हरा मटर खिलाना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। और शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। जो कर्क राशि वाले जातक हैं, आज का दिन आपके लिए थोड़ा सा मानसिक उद्विग्नता लिए हुए रहेगी, क्योंकि चंद्रमा मन का कारक है। आप छोटी छोटी बात को लेकर परेशान हो जाते हैं। परेशान मत होइए, परी पूरी ऊर्जा का पॉजिटिव लगाइए और बड़े कार्यों में लगाइए। सोच समझ करके कार्य करने की जरूरत है। नेगेटिव थॉट से बचें। वाहन खरीदने का अवसर मिलेगा। विद्यार्थियों के लिए समय बहुत अच्छा है, खिलाड़ियों के लिए समय अच्छा है, किसान जो लगे हुए हैं खेती बाड़ी में उनके लिए अच्छा समय आ गया है। रोग और शत्रु परास्त होंगे, विरोधी ध्वस्त होंगे। अपने अतीन्द्रिय ज्ञान की बात मानिए। यदि आपने सरकार के क्षेत्र में कुछ लगाए हुआ कि सरकारी नौकरी मिलेगी तो बड़ी सफलता मिलेगी, सरकार से लाभ मिलेगा। यदि आप पुलिस सेवा में हैं, सेना में हैं, तो आज आपकी पदोन्नति हो सकती है। आज आपका रुका हुआ कार्य संपन्न होगा। आर्थिक स्थिति सशक्त होगी। सावधानी क्या बरतनी है? कटु भाषा का प्रयोग करने से बचें। उपाय क्या करना है? आलस्य का परित्याग करें। और उपाय क्या करना है? गौशाला में जाएं, गाय को पूड़ी खिलावें, आज आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज आप जितना परिश्रम करेंगे उससे बड़ी आपको सफलता मिलेगी। माली हालत अच्छी होगी, दूर देश की यात्रा हो सकती है, रोग और शत्रु परास्त होंगे, पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने का प्रबल योग बन रहा है। आपकी परेशानियों का समूल समाधान होगा। संतान की प्रगति से मन प्रफुल्लित रहेगा। विद्यार्थियों के लिए, लेखकों के लिए यह समय बहुत अच्छा चल रहा है।
आप कुछ अच्छा कर सकते हैं। करियर के क्षेत्र में आज आपको बड़ी उपलब्धि मिलेगी। साहित्यकारों के लिए यह बहुत अच्छा समय चल रहा है। जो लेखक हैं, साहित्यकार हैं, पत्रकार हैं, आज उनके पद में परिवर्तन हो सकता है, विभागीय परिवर्तन हो सकता है। लेखन कार्य से धन मिलेगा, माली हालत अच्छी होगी, प्रॉपर्टी से धन लाभ मिलेगा, विवादों का समापन होगा और आपकी परिस्थितियाँ काफ़ी अच्छी होंगी। सावधानी क्या बरतनी है, खर्च सोच समझ करके करें। उपाय क्या करना है, भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करना आपके लिए अच्छा रहेगा। लाल पुष्प अर्पित करिए। ओम घिरड़ी सूर्याय नमः इस मंत्र का जप करिए। शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि की जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। आपको कीमती वाणी से धन अर्जित होने का योग बन रहा है। नए रोजी रोजगार के अवसर मिलेंगे। रोजगार के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। रियल एस्टेट और निर्माण के क्षेत्र से और माइंस के फील्ड से आज आपको बड़े पैमाने पर धन मिलते हुए दिख रहा है। नए व्यापार खोल सकते हैं, उसका अवसर मिलेगा। विद्यार्थियों के लिए यह समय बहुत अच्छा है। खिलाड़ियों के लिए समय अच्छा चल रहा है। खेल के क्षेत्र में आज आप पूरा देश का नाम रोशन करेंगे। परिवार के लिए कुलदीपक होंगे। कुल को अलंकृत अलंकृत करने में आपकी बड़ी भूमिका रहेगी। आज आपकी पढ़ाई लिखाई में मन लगेगा और जो माली हालत है ना वो सशक्त होगी। और ख़ास तौर से जो फिल्म बनाने वाले लोग हैं उनके लिए आज का दिन बेहतर है। सावधानी क्या बरतनी है, अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगावें, आलस्य का परित्याग करें। उपाय क्या करना है, किसी गरीब आदमी को या मंदिर में हरा मटर दान करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। और आज के लिए शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है वेजिटेबल कलर और लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए धन लाभ का बहुत ही शानदार टाइम चल रहा है। व्यापार में वृद्धि होने का योग बन रहा है। परिस्थितियां अनुकूल है, समय उत्तम चल रहा है। यात्रा से धन लाभ होगा, नए रोजी रोजगार के अवसर मिलेंगे, मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, रोजगार से आज आपको लाभ मिलेगा। आयात निर्यात कर सकते हैं, विदेश जाने का योग बन रहा है। विदेश से बड़े पैमाने पर धन लाभ मिलते हुए दिख रहा है। सरकार से लाभ होगा, आपकी परेशानियां खत्म होगी। तेज गति की गाड़ी चलाने से परहेज करें और बच्चों की बात को सुनें और उनको इनकरेज करें। सावधानी क्या बरतनी है, किसी का भी मजाक न बनावें। उपाय क्या करना, श्वेत वस्त्र मंदिर में दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है छः, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की।
जो वृश्चिक राशि की जातक हैं, आज आपको पराक्रम से धन लाभ मिलेगा। नए प्रकार के कार्य करने के अवसर मिलेंगे। प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, परेशानियां दूर होंगी, पत्नी की हेल्थ को लेकर के चिंता समाप्त होगी। व्यापार में कोई बड़ा सौदा कर सकते हैं और सौदा लाभदायक होगा। विद्यार्थियों की सफलता के लिए स्वर्णिम समय चल रहा है। इसमें आपको देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है। अस्थायी संपत्ति के मामलों में लाभ मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है। अति विश्वास करना किसी पर भी नुकसानदेह हो सकता है। उपाय क्या करना है? संकट मोचन हनुमान जी की आराधना करें, हनुमान कवच का पाठ करें, आपके लिए लाभप्रद रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है सुर्ख लाल, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बड़ा महत्वपूर्ण है। अगर आप व्यापार में पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। रिस्क लेना फायदेमंद रहेगा। जितना रिस्क लेंगे उससे ज़्यादा लाभ होगा। नौकरी इत्यादि में प्रमोशन मिलने की संभावना बन रही है। रोग और शत्रु विरोधी सब परास्त होंगे। आपके कार्यों में मित्रों की मदद से आगे बढ़ेंगे। मित्रों से सफलता मिलने का योग बन रहा है। शुभ और मांगलिक कार्य होने का योग बन रहा है। संतान लाभ का योग बन रहा है। आज आप थोड़ा सा गुस्से पर नियंत्रण रखें। छोटी छोटी बात को लेकर इरिटेट होते हैं। यदि आप संपादक हैं, लेखक हैं, साहित्यकार हैं तो आज आपको चतुर्दिक दृष्टिकोण से लाभ मिलेगा। गुप्त शत्रुओं की संख्या में वृद्धि होगी, विरोधी परास्त होंगे। सावधानी क्या बरतनी है? नए कार्य करने से बचें। उपाय क्या करना है? अपने पर्स में श्री यंत्र रखना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है हल्दी कलर, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आज आपको देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है। मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी का योग बन रहा है। शुभ और मांगलिक कार्य होगा, यात्रा से धन लाभ होगा, पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। अगर आप व्यापार में पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद होगा। सरकारी नौकरी मिलने का योग बन रहा है। सरकारी नौकरी में साक्षात्कार में बुलावा आ सकता है और आज आपको बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। सरकार से लाभ मिलेगा। आपका समय शुभ समय चल रहा है। वाणी पर संयम आवश्यक है। कटु भाषा का प्रयोग करने से बचें। चारों तरफ से धन लाभ होने का योग बन रहा है। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। घर में किलकारी गूंज सकती है और कुछ नए मेहमान के आगमन से मन प्रफुल्लित रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है? तेज गति का वाहन चलाने से परहेज करें। शनि मंत्र का जप करें। काली वस्तु का दान करें। शुभ अंक के सात, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते kumb राशि की। जो kumb राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बड़ा बेहतरीन है। आर्थिक क्षेत्र से किया गया प्रयास सार्थक होगा। मनोबल ऊंचा रहेगा। विरोधियों से थोड़ा कष्ट मिल सकता है। रोग और शत्रु परास्त होंगे। शुभ घटनाएं घटित हो सकती हैं।
प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, रोग एवं शत्रु परास्त होंगे, परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने का योग बन रहा है। नए तरह के कार्य करेंगे, भाई बहनों के लिए रोजी रोजगार के नए अवसर मिलेंगे, विद्यार्थियों के लिए, खिलाड़ियों के लिए खेल जगत से लाभ मिलेगा। आज आपका समय सर्वोत्तम चल रहा है, समय का सदुपयोग करिए, कीमती समय का सदुपयोग करना चाहिए, समय बर्बाद न करें। सावधानी का व्रत नहीं है, अपनी गोपनीयता बरतें। उपाय क्या करना है, गरीबों को भोजन कराना आपके लिए अच्छा रहेगा। काला छाता दान करें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए चुनौतियों से भरा हो सकता है। समय का सदुपयोग करिए, धैर्य से काम लें। रुके हुए कार्यों में कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है और बहुत सारे कार्य अच्छा होगा, योजनाएं लाभप्रद होंगी। अगर आप कोई भी पूंजी निवेश करते हैं तो उससे बचिए, नहीं तो नुकसान हो सकता है, भाग दौड़ बनी रहेगी। आप अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें, भावेश में आके कोई कार्य न करें, नहीं तो आपको परेशानियों में पड़ सकते हैं। आज नुकसान हो सकता है। अब वाणी से धन लाभ होने का योग बन रहा है। समय का कैसे सदुपयोग करें उस पर आपको कार्य करना है। सावधानी का व्रत नहीं है, पूंजी अभी निवेश करना उचित नहीं है। उपाय क्या करना है, श्री सूक्त का पाठ करें। और आज के लिए शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है पिंक, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। अब हम बात करेंगे आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज है 14 october 2023। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आपको प्रगति करिए, आगे बढ़िए, आपका चतुर्दिक विकास हो, आपको सुख समृद्धि ऐश्वर्य पद प्रतिष्ठा बढ़े। भगवान भोलेनाथ से हार्दिक प्रार्थना है। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है पाँच, तो खास तौर से पाँच, चौदह, तेईस तिथि के जो जन्म जातक होते हैं उनका मूलांक होता है पाँच। ऐसे लोग जीवन में काफ़ी आगे बढ़ते हैं, परिस्थिति से घबराते नहीं हैं और प्रतिकूल परिस्थिति से अनुकूल हो उत्तरोत्तर आगे बढ़ते हैं और संकटों से उनका गहरा रिश्ता होता है। और देखा जाता है वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा। प्रॉपर्टी बनाएंगे, घर खरीदेंगे, गाड़ी खरीदेंगे, विवाह का योग बन रहा है, घर में नया मेहमान आएगा, सरकारी नौकरी मिलेगी, उच्च पद प्राप्त होगा, परेशानियां आपकी दूर होंगी। जनवरी से लेकर जून तक का कालखंड आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसमें कई महत्वपूर्ण कार्य होंगे, एकेडमिक लाभ होगा, करियर के दृष्टिकोण से अच्छा होगा, घर बनवा सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं, आपकी जो मूलभूत परेशानियां दूर होंगी और जो ड्रीम प्रोजेक्ट है वो सफल होने का योग बन रहा है। पुनः जुलाई से लेकर दिसंबर तक का थोड़ा चुनौतीपूर्ण रहेगा, परेशानियां आ सकती हैं और कई तरह के समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन अपने बुद्धि के बल पर आप अपने समय को अनुकूल कर लेंगे और उत्तरोत्तर विकास कर लेंगे। सावधानी का व्रत नहीं है, अपनी गोपनीयता बरतें, खान पान पर नियंत्रण रखें, जब तक कोई कार्य न हो जाए तब तक आप किसी को न बताइए।
और उपाय क्या करना है, पूरे वर्ष पर्यंत भगवान भोलेनाथ की आराधना करिए और आपके लिए अच्छा रहेगा। भगवान भोलेनाथ की आराधना करना हितकर रहेगा। ओम नमः शिवाय मंत्र का नियमित जप करें, आपके लिए ठीक रहेगा। अब हम बात करेंगे गुरु के नुस्खे की। तो आज है दिन शनिवार। शनिवार दिन खास तौर से शनिदेव के लिए समर्पित है और शनिदेव को न्याय का देवता कहते हैं। तो शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए आपको क्या करना है कि शनिवार के दिन तिल का दान करने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं और इस दिन गरीब या जरूरतमंदों को काले तिल का दान करना चाहिए, इससे शनिदेव प्रसन्न होते हैं। शनिदेव की पूजा करते समय आपने नीलम रत्न की माला या अंगूठी जरूर धारण करना चाहिए, इससे शनिदेव प्रसन्न होते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि कोई भी रत्न बिना ज्योतिषी सलाह के धारण न करें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। शनिवार के दिन पूजा करते हुए शनिदेव को प्रभावशाली मंत्र है ओम प्राम प्रीम प्रोम स शनैश्चराय नमः। इस मंत्र का जप अवश्य करें, इससे शनि की साढ़े साती और ढैया का प्रभाव कम होता है। शनिवार के दिन पीपल वृक्ष की पूजा कर परिक्रमा करें और उसमें कच्चा सूत बांधें। साथ ही साथ आप पीपल के पत्तों की माला भी शनिदेव को अर्पित करें, इससे शनिदेव प्रसन्न होकर हनुमान जी की पूजा करने वाले भक्तों को भी शनिदेव कभी कष्ट नहीं देते। तो इसलिए आप क्या करें कि शनिवार के दिन शनिदेव की आराधना जरूर करें, इससे शनिदेव प्रसन्न होकर हनुमान जी की पूजा करने का भी विधान है शनिवार के दिन, तो इससे शनिदेव खुश होते हैं। शनिवार के दिन शनिदेव के साथ साथ हनुमान जी की आराधना करना चाहिए और हनुमान चालीसा का पाठ कर, करना चाहिए। इससे शनिदेव अति प्रसन्न होते हैं और आपको सभी संकटों से मुक्ति मिलता है। अब बारी है दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर देने का। तो हमारे साथ हैं पूजा राघव कानपुर से। इनका जन्मतिथि है 5 अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे, बारह बज के बीस मिनट पर दोपहर में इनका जन्म हुआ है। ये जानना चाहते हैं कि इनका आने वाला समय कैसा है, नौकरी कब लगेगी। देखिए पूजा, जो आपका कालखंड है बहुत अच्छा चल रहा है, समय महत्वपूर्ण है और आप फोकस होकर के नौकरी के लिए ट्राई करिए। नौकरी आपको कभी भी लग सकती है। अगर आपने कोई पुराना प्रतियोगी परीक्षा दिया, इधर 2-3 महीना में रिजल्ट आना अगर दिसंबर के पहले और 3 अक्टूबर के बाद कभी भी, तो आपको नौकरी लगने की संभावना बन रही है। समय अनुकूल है, अपने हेल्थ का ध्यान रखिए और समय और अच्छा हो इसके लिए आप गायत्री उपासना करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। भाग्य गुरु कार्यक्रम में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी वक्त इसी समय मिलेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।